तो दोस्तो नमस्कार आप सबका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल सुर्जीत पेंटर वाइट वर्ष में दोस्तो मैंने आपको दिखाया था कि हमारा कमरा एकदम कंप्रीट हो चुका है ठीक है और अभी इसमें लास्ट काम चल रहा है इसकी थोड़ी से साफ सफाई का काम ह यहां रही है अभी स की सफाई का काम चल रहा है कि यह जैसे ही सफाई हो जाएगी तो फिर यहां पर जो जो फिर दिंञें घहां सबसें कृद कर सकें जे उमेरे लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग रही और सबसे ज़्यादा खतरना काम था यह एक साफट है इस साफट में हमने पेंट किया अभी पूरा फैनल पेंट नहीं हुआ है देख पारें सब चार मंजिल का है और इसमें कहीं पर उने खड़े होने की कोई जगा नही है तो जैसे तैसे करके किया है कर दिया थोड़ा थोड़ा ठीक है और अब आगे चलते हैं आगे दिखाते हैं आगे क्या हो रहा है यह मारी बालकनी है मैंने आपको दिखाया था क्या भी पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि इसमें कुछ काम नहीं हुआ था और आज इसमें पट्टि खेच चुकी है पूरे में पट्टि खेच चुकी है और प्राइमर का भी काम हो चुका है देख पा रहे हैं और अभी हमारी टीम हमारे मनोज राठोर जी इसमें पेंट कर रहे हैं और बहुत लगन से काम करते हैं यह ठीक है अभी दो गंटे में इसको भी फाइनल कर देंगे फाइनल होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि फिर कैसा इसमें फिनीसिंग आई है यह हमारा नीचे वाला सेकेंड फ्लोर है और यहाँ पर भी हमारे पोवंजी लगे हुए पूरी लगन से अब यहाँ पर आज अब हमें इस वाले फ्लोर को कंप्लीट करना है अभी आप देखिए इसकी केंडिशन अभी इसमें मशीन से औरेगमाल मार दिया गया है और प्र यह जीना है जीने में भी रिगमाल मशीन से लगाकर इसके अंदर भी प्राइमर लगा दिया गया है ठीक है यह यहां से जीना उपर वाला कंप्रीट हो चुका है अब मैं आपको बालकनी दिखा देता हूँ कोई यहां की बालकनी कैसी है अभी देखिए इसकी हालत देखिए यह फ्लैट काफी दिनों से बंद था इसलिए इसकी हालत ऐसी कंडिशन खराब ही पड़ी है अब कि हम कर लग गए हैं तो हम इसको चमका करी जाएंगे कितनी खराब कंडिशन है यहां का इनका टॉइलेट है टॉइलेट तो फिर भी ठीक है यह ग्रील है है यह सामने का देखिए थोड़ा सा यहां पर पारक है यह है यहां का निच्छे का सेकेंड कमरा इसकी कंडिशन देखिए अब यहां से पुरा खाली हो जाएगा यहां से सारा समन हट जाएगा इसके बाद में फिर इसकेंड करेंगे यह बात्रूम यह देखिए बात्रूम को यह किचिन है देखिए सीलन की वज़े से कितना बुरा हाल हो रहा था अब हम इसमें लग गए तो अब हम इसको पूरा चमका करी जाएगे यह देखिए दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर पताईए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और हाँ दोस्तों यह जो दिवार है ना अभी आपको जो ऐसी दिख रही है हम इसके उपर टैक्सेर डालेंगे और हम आपको दिखाएंगे कि टैक्सेर किस तरीके से डाला जाता है अभी तो इसमें बहुत काम बागी है तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में